नमस्कार स्वागत है आपका बिहारे न्यूज में मैं रतनी सेन भारती अज़ हम बात करेंगे बिहार में बढ़ते हुए क्राइम ग्राप को लेकर बिहार में पिछले कुछ दिनों से बढ़े अपरात की घटना को लेकर नितीस कमार की सुसासन सरकार पर सवाल उठ रहे हैं पिछले दिनों राजधानी पटना में इंडीगों के स्टेशन हेड रुपेश सिंग की हत्या के वाद से बिहार में सियासत गर्मा गई है बीपर्च लगतार इस मामले में सरकार पर सवाल उठा रही है और बिहार पुलिस की नाकामियों को गिना रही है एसे में काजकरम के दावरान बिहार के मुखमति नितिस कमार से जब पतरकारों ने परदेश के बढ़ते अपराद के वारे में पूछा तो बोग गुसा गए और उसके बाद उन्होंने मीडिया को ही अपनी खरी खोटी सुना दी इसके बाद उन्होंने लालो यादब के सासनकाल को हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जरा उनसे पुछिये जिनके सासनकाल में सबसे ज़्यादा अपराद के मामले दर्ज किये गए हैं इस दौरान उन्होंने यह भी कहा कि बिहार क्राइम के मामले में तेस्वे अस्था मामले दर्ज हुए थे जबकि नितीस कुमार की सरकार में 15 साल बाद यानि कि साल 2019 में कुल अपराध के आंकड़े बढ़कर लिंक दिया गया है जिसमें लिखा है कि नितीस कुमार हर बार ये दावा करते हैं कि लालो रावडिक के सासनकाल के मुकाबले उनकी सरकार में अपराध कम हुए हैं हलाकि नितिस कुमार के दावे के इतर बिहार पुलिस के आकड़े कुछ और ही कह रहे हैं बिहार पुलिस के अधिकारिक वेबसाइट पर 2004 यानि की लालो यादव के सासनकाल को लेकर से लेकर 2019 यानि की नितिस कुमार के काल तक के अपराधिक आकड़े मौझूद है इन आकड़ों के मानत बिहार में डालोई अदब की सरकार के आखरी साल यानि 2004 में अपराध के कुल मामले 1,15,216 मामले दर्जुए हैं जब की नितिस्कुमार के काल में सरकार के 15 साल के अपराध के आकड़े घटने के बजाए लगतार बढ़े हैं और इस आकड़ों की जो कई अलग-अलग रंग देते दिख रहे हैं बिहार के पूर्व डीजीपी गुप्तिसवर पांड़े ने अपराध के बढ़ने को लेकर जन संख्या विरिधी करार दिया था ऐसे में एक नजर बिहार की जन संख्या के पर इलिए हम डाल लें क्या खिर बिहार की जन संख्या अगर ये नई जन संख्या हमारे सामने आती है तो वह जन संख्या होगी 12-13 कड़ों तक की इसका मतलब हुआ कि बिहार की जन संख्या 50% की रफ्तार से बढ़ रही है जबकि परदेश में अपराध के आकड़े 133% की रफ्तार से आगे बढ़ रही है ऐसे में बिहार के आंग संख्या दो फिस्दी अपराध बिहार में दर्ज किये गए इस लिस्ट में उत्तर प्रदेश महरास्ट तमिलाडू केरल गुजरात मध्परदेश दिल्ली और राजास्थान के बाद बिहार का नमबर आता है यानि कि नितिश्कमार को वह दावा जिसमें वो कहते हैं कोई ठोस कदम उठाने के जरुवत है बिहार और बिहार से जुड़ो हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे दीजिए इजाज़त धन्यवाद